हेलो एवरीवन, आज है सत्रह जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ITC लिमिटेड के बारे में। देखिए, बहुत ही दमदार शेयर है ये, लेकिन अगर हम देखने जाए तो इसको मार्केट का जोकर भी कहा गया है, क्योंकि ये वो शेयर है जो बड़ी रैली अभी तक नहीं दिखा पाया है। तेजी के बाद हमेशा गिरावट आती है। दो सौ दो सौ दस का लेवल, इससे इसका पार निकलना मुश्किल हो जाता है और अभी दो सौ सत्रह पर जरूर है, लेकिन फिर भी बजट बहुत जल्दी है। पहली फरवरी को बजट आने वाला है और बजट जब भी आता है ये वो शेयर है जो कांपने लगता है। वीडियो में हम बात करेंगे ITC लिमिटेड की, ये दो सौ सत्रह रुपये पर ये कितना सस्ता है, कितना महंगा है। और हाल फिलहाल में एक बहुत बड़ी खबर निकल कर भी आई है ITC लिमिटेड को लेकर, तो उसके बारे में भी हम यहाँ पर जरूर डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। उसके साथ साथ अगर आपने अभी तक मेरी Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी उसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बात करते हैं ITC की। दो सौ सत्रह रुपये का ये शेयर है और पिछले एक महीने में हम देखें तो एक महीने में दो परसेंट का ग्रोथ है। तेजी और गिरावट यहाँ पर हमेशा आई है। दो सौ चौदह रुपए के ऊपर था, गिरावट आई, दो सौ दो रुपए तक गया, रिकवरी हुई दो सौ तेरह पर आया, वापस दो सौ एक तक तो इसमें गिरावट आ गई, लेकिन उसके बाद बढ़िया रिकवरी आई, अभी दो सौ सत्रह रुपए के ऊपर ट्रेड कर रहा है। एक साल में अभी भी दस परसेंट की गिरावट है। अभी भी इसका जो प्री कोविड लेवल तकरीबन दो सौ चालीस का है उसको ये नहीं तोड़ पाया है। डेढ़ सौ रुपए तक तक ये शेयर टूट गया था कोरोना काल में। तेजी आई, गिरावट आई, तेजी आई, गिरावट आई, तेजी आई, गिरावट आई, अब फिर से तेजी की तरफ आगे जरूर बढ़ा है। तीन साल में अगर हम देखें तो ITC लिमिटेड के शेयर में अभी भी अठारह परसेंट की गिरावट है। तीन सौ बीस रुपए तक ये शेयर ट्रेड कर चुका है और डेढ़ सौ का लो भी इसने कोरोना काल में बना दिया है। लार्ज कैप शेयर है, तकरीबन दो लाख साठ हजार करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है। एन एस ई में देखेंगे तो तकरीबन तकरीबन छह करोड़ तक का इसका वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिल रहा है। अच्छी बड़ी क्वांटिटी में लोग यहाँ पर खरीदारी बिकवाली कर रहे हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देखिए, एफ I ने बिकवाली की थी सितंबर क्वार्टर की अगर मैं बात करूँ तो अभी तक दिसंबर की पैटर्न नहीं आई है और ना ही दिसंबर क्वार्टर के इनके नतीजे आए हैं। एफ I के पास बारह पॉइंट नाइन छह परसेंट की होल्डिंग है, नौ पॉइंट नाइन पाँच परसेंट की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, इक्कीस पॉइंट छह पाँच परसेंट की होल्डिंग इंश्योरेंस कंपनी के पास है। यहाँ पर हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर में एक बढ़िया कंपनी है tobacco manufacture India limited, चौबीस पॉइंट दो परसेंट की होल्डिंग और एक और आप देखिए इंडिविजुअल इन्वेस्टर होल्डिंग भी तकरीबन ग्यारह पॉइंट नाइन छह परसेंट है।
और सबसे खूबसूरत चीज यहाँ पर यह है कि ये वो शेयर है जो डिविडेंड पेइंग के मामले में काफी दमदार है। एक हजार पंद्रह परसेंट का ये डिविडेंड पे करता है। दस रुपए पंद्रह शेयर पर शेयर आपको दस रुपए पंद्रह पैसे का डिविडेंड मिला है और वो भी पिछले साल जुलाई में भी पे किया था, कोरोना काल में भी अच्छा खासा डिविडेंड पे किया था और इस बार भी अच्छा डिविडेंड पे ये जरूर करेगा। तो डिविडेंड से मालामाल करने वाला ये शेयर है। भले ही शेयर में गिरावट आई है, लेकिन अगर हम डिविडेंड को भी यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे तो डेफिनेटली शेयर में अभी भी लोगों का फायदा ही है। ITC आप देखिए, हाल फिलहाल में एक बहुत बड़ी खबर निकल कर आई है, वो यही है कि ITC को बेस्ट गवर्न कंपनी का अवार्ड मिला है। बेस्ट गवर्न कंपनी मतलब I T C back I C S I award for excellence in corporate governance. सबसे अच्छी कॉर्पोरेट गवर्नेंस वाली कंपनी का अवार्ड ITC को मिला है। जनरली हमने पिछले कुछ महीनों में, इवन कुछ सालों में भी ऐसी कई सारी खबरें देखी है कि ये कंपनी में कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं है, जिसके चलते शेयर टूट गए। तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस ना होने की वजह से, कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इश्यू की वजह से बहुत सारी कंपनियों के शेयर बर्बाद तक होते हुए हमने देखे हैं। जहां दूसरी तरफ ITC को भैया सबसे अच्छी कॉर्पोरेट गवर्नेंस वाली कंपनी का अवार्ड मिला है, तो ये बहुत अच्छी बात है फंडामेंटली भी इस कंपनी के लिए। ITC आने वाले दिनों में एक बढ़िया स्टॉक बन सकता है और इसमें कोई शक नहीं है कि ये नहीं बन सकता, बहुत ही बढ़िया स्टॉक बन सकता है, क्योंकि कंपनी का पूरा का पूरा जो बिजनेस, सारा बिजनेस है वो एक ही कंपनी के अंडर तक है, वो ITC जो दो सौ सत्रह रुपए के ऊपर ट्रेड कर रहा है। चाहे इनका एग्री बिजनेस हो, चाहे इनका होटल चेन का बिजनेस हो, चाहे इनका ITC का wholly owned subsidiary I T C Infotech हो, ये सब कुछ इसी के अंडर में है। एफ एम सी जी में भी अगर हम देखें तो इनका जो पोर्टफोलियो है वो बहुत ही दमदार है। पच्चीस से भी ज्यादा वर्ल्ड क्लास इंडियन ब्रांड है that create a retail value in India. F M C G brand में आप देखें तो Aashirvaad, Sunfeast, Yippee, Bingo, Be Natural, I T C Master Chef, Fabelle, Sunbeam, Fiama, Engage, कई सारे इनके प्रोडक्ट हैं। Have gained encouraging consumer franchise with a short span of time. काफी कम वक्त में उन्होंने लोगों का भरोसा भी जीता है। एफ एम सी जी Portfolio आप देखिए, चाहे फूड्स हो, एजुकेशन एंड स्टेशनरी हो, लाइफस्टाइल रिटेलिंग ब्रांड हो, अगरबत्तीज हो, या फिर स्टिक्स हो, धूप हो, सेफ्टी मैचेस हो, तो इसमें कंपनी ने लोगों का भरोसा जीता है और काफी अच्छी तरीके से पूरे के पूरे बिजनेस को कैप्चर किया है। फूड्स में भी अगर हम बात करें तो branded package food business is one of the fastest growing food business है इंडिया में अगर हम देखें तो, और उसमें भी इनके जो प्रोडक्ट है वो बहुत ही ज्यादा कंज्यूम किए जाते हैं। और इतना ही नहीं, ITC जो है वो अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट भी करता है North America, Africa, Middle East और ऑस्ट्रेलिया में।
इनकी जो फूड आइटम्स है वो यहाँ पर एक्सपोर्ट भी होती है, तो ये भी अच्छी बात है। पर्सनल केयर के प्रोडक्ट भी काफी बढ़िया है। एजुकेशन स्टेशनरी की इनकी ब्रांड अगर हम देखें तो वो भी एक से बढ़कर एक है। प्रॉफिट भी अगर हम देखें तो कंपनी हर क्वार्टर में एक बड़ा मुनाफा कमाती है। यहाँ पर आप देखिए टेक्निकल रेटिंग इनकी शानदार है, शानदार टेक्निकल रेटिंग है इस कंपनी की। जो एक गवर्नमेंट अभी जो कुछ डिसीजन ले रहे हैं, अभी भी इस कंपनी का जो बड़ा रेवेन्यू है वो सिगरेट और टोबैको प्रोडक्ट से ही आता है। और सरकार अभी जो क्या कर रही है कि स्मोकिंग एज जो है उसको बढ़ा रही है, इक्कीस तक लेके जा रही है। इक्कीस की उम्र के इक्कीस साल से उम्र के कम लोग अगर स्मोकिंग करते हैं तो उनके ऊपर एक्शंस भी लिए जाएंगे। और इस बार स्ट्रिक्ट एक्शन लेने का प्लान है। जो दंड है वो भी बढ़ा दिया गया है, जहां पर दो सौ रुपए का फाइन लगता था अब वो दो हजार रुपए तक का फाइन लग सकता है। तो इन सारी चीजों को भी हमें अभी ध्यान में रखना है। सरकार काफी सारे डिसीजंस यहाँ पर ले भी रही है। According to money control user आप देखिए नवासी परसेंट लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, नौ परसेंट लोग बेचने की बात करें, दो परसेंट लोग होल्ड करने की नसीहत यहाँ पर दे रहे हैं। इनके आप देखिए हर क्वार्टर में कितने बड़े प्रॉफिट्स हैं। नेट प्रॉफिट आप देखिए हर क्वार्टर में चार हजार करोड़ तक के नेट प्रॉफिट्स हैं। कोरोना काल में दो हजार पाँच सौ साठ करोड़ का प्रॉफिट था। कोरोना काल में भी अच्छा प्रॉफिट था, मैं इसको बुरा नहीं मानता हूँ, बढ़िया प्रॉफिट है ये। लॉकडाउन का पीरियड था, ऐसे हाल में भी इन्होंने इतना बड़ा प्रॉफिट कमाया है, जो बहुत ही अच्छी बात है। बाकी क्वार्टर्स में देखिए तकरीबन चार हजार करोड़ के प्रॉफिट थे। सितंबर में तीन हजार चार सौ अठारह करोड़ के प्रॉफिट थे। दिसंबर में ये डेफिनेटली मुझे लगता है कि चार हजार करोड़ तक पहुंच जाएगा। और जो बड़े बड़े एनालिस्ट हैं, ब्रोकरेज हाउस है, उन्होंने भी जो प्रिडिक्ट किया है वो आंकड़ा चार हजार करोड़ के आसपास ही है। तो दोबारा हम कह सकते हैं कि ये वो शेयर है जो अपने प्री कोविड लेवल तक पहुंच जाएगा प्रॉफिट के मामले में। तो प्राइस भी जो इसका प्री कोविड का है, मुझे लगता है कि वो बहुत जल्दी अचीव होना चाहिए, जो तकरीबन दो सौ चालीस रुपए का है। तो दो सौ चालीस का जो इसका प्री कोविड लेवल का जो प्राइस है, मुझे लगता है कि ये मेरा पहला टारगेट होगा ITC में कि बहुत जल्दी ये शेयर आपको दो सौ चालीस रुपए के आसपास ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा और लॉन्ग टर्म में ये उससे ऊपर भी निकल सकता है। अच्छी खासी होल्डिंग है पब्लिक के पास भी, एफ आई के पास भी, डी आई के पास भी, म्यूचुअल फंड के पास भी। और अगर हम यहाँ पर देखें तो हाईएस्ट पब्लिक इंडिविजुअल इन्वेस्टर सब काफी बेहतर है। यहाँ पर इंश्योरेंस कंपनी के पास भी अच्छी खासी होल्डिंग है। दो बड़ी चीजों का इंतजार है यहाँ पर, पहला दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट और दूसरा दिसंबर क्वार्टर के शेयर होल्डिंग। किस तरीके के चेंजेस होंगे ये देखना वाकई में इंटरेस्टिंग रहेगा। लेकिन मैं अगेन कहूंगा ITC आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए, वो भी लॉन्ग टर्म के लिए होना चाहिए। ये वो शेयर है जिसको आप पाँच या दस साल के लिए भी अपने पॉकेट में रख के कैरी कर सकते हो। डरने की यहाँ पर जरूरत नहीं है। हर क्वार्टर में हर सॉरी हर साल आपको बढ़िया यहाँ पर डिविडेंड मिलेगा। उसके अलावा जो बिजनेस है इनका वो आपको साल दर साल बढ़ता हुआ ही देखने को मिलेगा। कंपनी के द्वारा ऐसे डिसीजन लिए जा रहे हैं, कंपनी के द्वारा अपने पोर्टफोलियो को काफी बढ़िया तरीके से आप कह सकते हैं कि एफ एम सी जी में स्विच किया जा रहा है, जो बहुत अच्छी बात है। कंपनी को अभी भी एफ एम सी जी का प्रीमियम वैल्यूएशन नहीं मिला है। कंपनी इसके लिए फाइट कर भी रही है कि इनको एफ एम सी जी का प्रीमियम वैल्यूएशन मिल जाए, और अगर वो मिल जाता है तो या तो ये यकीन मानिए इस शेयर को आप तब पकड़ नहीं पाओगे। अगर दो सौ सत्रह आपको महंगा लग रहा है तो याद रखिए आने वाले दिनों में ये और भी महंगा मिलेगा। तो अभी चाहे तो खरीदारी यहाँ पर कर सकते हो, टुकड़ों में खरीदारी करो। अगर आपको पाँच सौ शेयर खरीदने हैं तो पहले सौ शेयर खरीदो, थोड़ी सी भी गिरावट आए और क्वांटिटी ऐड करो, इस तरीके से यहाँ पर प्ले करो। दो सॉरी फर्स्ट फरवरी को डेफिनेटली हमारा बजट डिक्लेयर होने वाला है, जिसमें कहीं ना कहीं जो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि टोबैको और वैसी जो प्रोडक्ट है उनके ऊपर जो टैक्सेशन है वो ज़्यादा लगता है हमेशा, और शायद लगा भी सकते हैं। तो अभी थोड़ी सी क्वांटिटी खरीद सकते हो, बजट आने के बाद डिक्लेयर होने के बाद थोड़ी और क्वांटिटी अगर गिरावट आए तो ऐड करते रहो। ITC मेरी एक ही सलाह होगी, पाँच या दस साल के लिए कैरी करो, जब भी गिरावट आए तब तब खरीदो, डरने की जरूरत नहीं है। अच्छा डिविडेंड पे कर रहा है और उसके अलावा इतनी बढ़िया इनका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है कि जिसका कंजम्पशन डे बाय डे बढ़ने वाला है, बल्कि कम नहीं होगा। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कर, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करें, और ITC लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.